वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आर एस सर के यूट्यूब चैनल पर। और हम सब एक और क्लास के साथ में लाइव हैं आपके सामने। और आज का जो टॉपिक आपका होगा, अच्छा यहाँ पर जो मैंने डाला है वो बाइनोमियल थ्योरम नहीं है, सॉरी मैं चेंज करना <laughs> भूल गया हूँ थोड़ा सा, एक मिनट। तो आज का जो टॉपिक आपका रहेगा मैट्रिक्स होगा, ठीक है ना। मैट्रिक्स अपन आज की क्लास के अंदर मैट्रिक्स का प्रैक्टिस सेट लगाएँगे। तो फटाफट से सारे के सारे बच्चे लाइव आ जाएँ, उसके बाद बस स्टार्ट करते हैं। ये आपका जो प्रैक्टिस सेट है वो आपके पास क्लास नंबर ट्वेंटी होगा। उससे पहले मैं उन्नीस प्रैक्टिस सेट, हर जो टॉपिक अपना सुबह की क्लास के अंदर होता है उसी से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट आप सभी लोगों के सामने लेकर मैं आता हूँ, ठीक है। चलो जी फटाफट से सारे के सारे बच्चे लाइव आ जाएँ ताकि मैं स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, स्टार्ट करता हूँ। चलो जी आ जाओ। <clears throat> अगर किसी बच्चे को अनअकैडमी के बारे में नहीं पता हो तो आप प्ले स्टोर में जाके अनअकैडमी लर्निंग ऐप सर्च करिएगा, ऐसा आइकन आपको दिखेगा, उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करके उसके बाद में उस अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से उसको रजिस्टर करें। रजिस्टर करने के बाद में आपको ये गोल सेलेक्ट करना है, ND air force X Y category या गोल आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में आप मुझे सर्च कर सकते हैं, मुकेश कुमार कुमावत के नाम से आप मुझे सर्च करिएगा। मेरी प्रोफाइल पिक्चर आपको ऐसी दिखेगी, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मेरी स्पेशल क्लासेज ऑलरेडी वहाँ पर सेव हैं। आपका फुल सिलेबस का मॉक टेस्ट एयरफोर्स के लिए सेव है, हालांकि वो नेवी के लिए भी आप यूज कर सकते हो और अभी भी आप उसको ट्राई कर सकते हो। अगर किसी बच्चे को अनअकैडमी पर प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना हो तो ये आपके पास one month, three month, six month के चार्जेस हैं। और लेकिन अगर आप ये वाला कोड अप्लाई करते हो आर एस आर लाइव, जिससे आपको क्या मिल जाएगा, टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और उसी के साथ में आप फिजिक्स, मैथ, इंग्लिश, रागा की क्लासें पूरी एंजॉय कर सकते हो। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है टीम स्पेस आर एस सर, और इसको आप ज्वाइन करिएगा। और इसको ज्वाइन करने के बाद में आपको पूरी जो पीडीएफ है, पूरी क्लासेस का जो लिंक है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाता है। चलो जी, जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं, ये हमारी टीम है और जो आप लोगों के लिए रात दिन एक करके खड़ी रहती है, किस तरीके से ये कंटेंट तैयार करती है। मतलब यहाँ पे क्लास हुई, उधर कंटेंट तैयार, इधर क्लास हुई, उधर कंटेंट तैयार, टीमें लगी हुई है कंटेंट तैयार करने में। इतना कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाते हैं। हर एक टॉपिक जो हो रहा है उसी के बेस पे क्वेश्चन चाहे कहीं से भी लाएं। तो ये हमारे क्लासेस का टाइमिंग है। जो भी कोई बच्चा नया है तो देख लीजिएगा, ये क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, ये हो चुकी है, ये रनिंग के अंदर है। इसके बाद में दो इंग्लिश की, एक इंग्लिश की क्लास, दो इंग्लिश की क्लास आपके पास आने वाली है। और सर ने इसके अंदर नाउन के कॉन्सेप्ट स्टार्ट कर रखे हैं। बहुत बेहतरीन ये वाली क्लास होती है, बहुत बच्चे लाइव इसमें रहते हैं। आप इसको ज्वाइन करिएगा और उसके बाद में इसमें प्रैक्टिस करिएगा। स्टार्ट कर दिया जाए। अब जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं, एक बार कमेंट बॉक्स में आई लव माय पेरेंट्स लिख देंगे और उसके बाद में एक घंटे तक पेटी पेक होकर बैठ जाएंगे, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट पक्के तभी होंगे जब आप क्वेश्चंस करोगे। कॉन्सेप्ट पक्के तभी होंगे जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा करोगे। जितने ज़्यादा क्वेश्चन करोगे उतने ही कॉन्सेप्ट आपके पक्के हैं। नहीं तो सर इधर से सुना इधर से निकला, फटाफट से मैं देखना चाहूँगा, फटाफट से एक बार सारे के सारे बच्चे स्पेम कर देंगे I love my parents, और उन भावनाओं को, अपने घर वालों की जो भावनाएँ हैं, एक्सपेक्टेशन है, एक बार उनको भी दिमाग में जरूर डालिएगा और एक घंटे तक ये वाला आपका जो प्रैक्टिस सेट है उसको लगाइएगा। ये पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने मैं लेकर आ रहा हूँ, थोड़ा सा इस क्वेश्चन के अंदर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो आपके पास ये साइन लिखा हुआ है ना, थोड़ा सा उसको चेंज कर लेना। ये जो आपके पास लिखा हुआ है वो मैट्रिक्स का साइन है, ये थोड़ी सी ऑपरेटर की मिस्टेक है, ठीक है। चलो जी बताओ क्या होगा आपके पास ए प्लस बी, फटाफट से, और एक एक बच्चा क्वेश्चन को फील करते हुए मुझे जवाब देगा क्या होगा। कमेंट बॉक्स में आपका अटैचमेंट चाहिएगा। चलो जी जवाब दीजिए पहले क्वेश्चन का आंसर। ये जो आपको जहां पे भी ये वाले साइन नजर आ रहे हैं उसको आप मैट्रिक्स समझिएगा, क्योंकि डिटर्मिनेंट तो मैंने पढ़ाया ही नहीं है अभी तक, ठीक है। तो भावनाओं को थोड़ा सा ध्यान दे, भावनाओं को समझे। हाँ जी क्या बात है, क्या बात है। चलो जी ए प्लस बी करोगे तो सर इसका मतलब इसके अंदर ये वाला एलिमेंट आपका जुड़ेगा, एक और एक दो होगा, और बाकी करने की जरूरत नहीं है सर। इसमें माइनस एक आ रहा है, गलत सर, ये तो गलत है, ये भी वैसे गलत है, ये आपका सही है। क्यों सही है? क्योंकि ये वाला आपके पास दो पंक्तियां तीन स्तंभ, ये दो पंक्तियां तीन स्तंभ, इसका मतलब दो इंटू तीन की ही मैट्रिक्स आएगी, और वो आपके पास सेकंड ऑप्शन के अंदर दिख रहा है। चलो जी आगे चलता हूं मैं। आगे वाला सवाल ये रहा सर, ए माइनस बी आपको कैलकुलेट करना है। बिल्कुल सीधा सा सवाल है, केवल आप एक ही एलिमेंट काउंट करें, आप एक या दो एलिमेंट ही काउंट करें, जो डिफरेंट दिखता हो उसी एलिमेंट को कैलकुलेट करें, पूरे एलिमेंट कैलकुलेट नहीं करें। पूरे एलिमेंट करने बैठ जाओगे ना बेटा तो ऐसे मान लो कि दिक्कत आ जाएगी। चलो जी जवाब दीजिएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ए माइनस बी के बारे में बताना है आपको कि सर ए माइनस बी करूंगा तो इसमें से ये गया माइनस एक आएगा, सर इन तीनों में माइनस एक है, कोई नहीं ये तो कैंसिल हुआ, तीन में से जीरो गया तीन बचेगा, तीन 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 है इसमें भी है, जीरो में से तीन गया माइनस तीन बचेगा, वो इसके अंदर है, इसमें भी है, इसमें भी है, और तीन में से जीरो गया तो तीन बचेगा, इस वजह से ये नहीं होगा। आपका ऑप्शन जो कौन सा आएगा वो आएगा आपका सी ऑप्शन। एक बच्चे ने डी भी दिया है, क्या सोच समझ के दिया है, भगवान मालिक है सर। आगे वाला सवाल ये रहा, आगे वाला सवाल ये रहा, भावनाओं को समझना क्वेश्चन में, और डिटर्मिनेंट की जगह आप ये जो डिटर्मिनेंट का साइन है उसकी जगह आप मैट्रिक्स को यूज करके क्वेश्चन को करिएगा। चलो जी जवाब दो बेटा, जवाब दो, आपके पास क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। बच्चों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया है, आंसर देना स्टार्ट कर दिया है C option, C option, C option. आपको क्या करना है, two A minus three B करना है। इसको दो से मल्टीप्लाई किया चार, इसको तीन से मल्टीप्लाई किया तीन, माइनस कर दो, चार माइनस तीन कितना आ जाएगा एक, और एक आपको इस ऑप्शन में दिख रहा है, इसका मतलब आप एक एलिमेंट कैलकुलेट करने से आंसर आ गया। पूरे एलिमेंट कैलकुलेट मत करना, केवल एक एक एलिमेंट कैलकुलेट करना, उससे ही आंसर आपको पता चल जाएगा।
आगे फोड़ते रहो सर। आपको दे रखा है कि ये दोनों मैट्रिक्स अगर इक्वल है, ये दोनों मैट्रिक्स अगर इक्वल है, then find the value of x and y. फटाफट से स्पैम कर दो कमेंट बॉक्स में, स्पैम हो जाना चाहिए कमेंट बॉक्स में कि क्या होगी एक्स और वाई की वैल्यू, क्या होगी आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू। बोलो जी, चलो जी, बोलो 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 बोलो, फटाफट से बोलो, क्या होगा आपके पास इस क्वेश्चन की, कौन सा आंसर क्या होगा, फटाफट से। क्या बात है, फिर छाप दिया भाई। सर ये इसके बराबर होगा, सर ये इसके बराबर होगा, x बराबर सर सात, y बराबर आपके पास तीन, तो इसका मतलब आपका कौन सा ऑप्शन सही हो गया, डी ऑप्शन। आगे चलता हूं मैं, आगे वाला सवाल ये रहा सर, x और y की वैल्यू आपको बतानी है, x और y की वैल्यू आपको बतानी है, क्या होगी x और y की वैल्यू, क्या होगी आपके पास x और y की वैल्यू। बच्चे दो सौ पिचासी लाइव हैं और लाइक की संख्या के अंदर बहुत बड़ी कंजूसी, लाइक में बहुत बड़ी कंजूसी सर, 201 लाइक है। चलो जी, तो सर क्या होगा इसके अंदर कि सर ये तो इसके बराबर और ये इसके बराबर होगा, इसका मतलब सर टू एक्स प्लस वाई जो है वो आपके पास फाइव के बराबर होगा। सर आप x और y की वैल्यू रख लो, ज़्यादा फायदेमंद रहोगे। तो सर अगर मैं रखूं तो कितना आएगा, पहले को रखा चौदह बटा तीन प्लस एक बटा तीन आ जाएगा क्या, पाँच आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। तो आपके पास पहला ऑप्शन ही इसका राइट हो गया। आप बोले भाई सी ऑप्शन, तो सी ऑप्शन को मैं चेक कर लूँ, सी ऑप्शन सरासर गलत है सर, सी ऑप्शन हो ही नहीं सकता। आ गई क्या बात समझ में बेटा, ए ऑप्शन राइट होगा। आगे चलता हूं मैं, आगे वाला क्वेश्चन ये रहा, find the value of x. आपको जो एक्स मैट्रिक्स है वो फाइंड आउट करनी है, एक्स मैट्रिक्स क्या होगी। चलो जी, come on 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 बेटा, जवाब दीजिएगा एक्स क्या होगा आपके पास, एक्स मैट्रिक्स जो होगा, और मैं आपको एक राय दूंगा और वो आप फॉलो करिएगा, और वो इंस्ट्रक्शन मेरा ये है कि आप केवल पूरे एलिमेंट कभी भी कैलकुलेट करने मत जाइएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो कितना है पाँच, इसमें से इसको माइनस किया एक, और इस दो का क्या होगा डिवाइड, इसका मतलब पाँच माइनस एक बटा दो, ठीक है। तो आपके पास कितना आना चाहिए, दो आना चाहिए, दो इसमें भी आ रहा है इसमें भी आ रहा है, इसका मतलब ये ऑप्शन तो कटा। अब इसमें यहाँ पे माइनस दो, यहाँ पे माइनस, ये पाँच को काउंट करो, इसका मतलब इसमें से इसको माइनस करो क्योंकि ये उधर जाके माइनस के टू का डिवाइड होगा, तो ये राइट आंसर आ जाएगा। पेन भी नहीं चलाना पड़े, केवल आपको थोड़ा सा हिंट देखना है, ठीक है ना, कौन सा ऑप्शन अपने को अलग दिख रहा है, जो दिख रहे हैं ना उनमें से क्या गलत है उसको तो पहले काट देते हैं। आगे चलता हूं सर मैं, आगे वाला सवाल ये रहा, find the value of x. आपको एक्स मैट्रिक्स के बारे में बताना है, केवल आप एक एलिमेंट को लेकर कैलकुलेशन करिएगा, फिर से बोल रहा हूं मैं, एक एलिमेंट को लेकर कैलकुलेशन करिएगा, अदरवाइज टाइम लगेगा आपको।
चलो जी बोलो भाई, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, दिमाग लगाइए कि सर इसमें यहाँ पर आपको x की वैल्यू निकालोगे तो आप इसको इधर ट्रांसफर करोगे, इसका मतलब फाइव बी माइनस का थ्री ए अपॉन कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। बी वाले को पाँच से मल्टीप्लाई, ए वाले को तीन से मल्टीप्लाई, माइनस करके चार का डिवाइड। इसको सर मैंने मल्टीप्लाई किया किससे, पाँच से, तो कितना हो गया माइनस का दस। सर इसको मल्टीप्लाई किया किससे, तीन से, तो माइनस का छः, और डिवाइड में कितना है चार, मतलब माइनस का चार आएगा सर, और माइनस का चार इस ऑप्शन में नहीं है, इन दोनों के अंदर आपको दिख रहा है ये दो ऑप्शन तो सरासर गलत है। फिर आप ऑप्शन काउंट करने जाइएगा ये वाला, और वो कैसे होगा, b की वैल्यू तीन रखो यहाँ पे, तीन रखोगे तो कितना आएगा पंद्रह, और प्लस आपके पास पंद्रह बटे आपके पास कितना है चार, इसका मतलब सर कितना आएगा आपके पास तीस में चार का डिवाइड करोगे। एक बार फिर से कैलकुलेशन देखता हूँ मैं, पंद्रह और माइनस माइनस प्लस, पंद्रह प्लस पंद्रह तीस, तीस बटे चार आएगा, तीस बटे चार ऑप्शन में नहीं है, सी ऑप्शन में आ रहा है क्या, पाँच से मल्टीप्लाई किया, पाँच तीन पंद्रह, और उधर जाके ये आपके पास प्लस का हो गया, अच्छा माइनस, तो ये आपके पास सही है क्या, कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है, बी ऑप्शन, ऑप्शन नहीं है, हाँ ऑप्शन नहीं है, एक एलिमेंट तो मिल रहा है, एक एलिमेंट तो मिल रहा है। चलो इसके अलावा अपन लास्ट एक एलिमेंट और कैलकुलेट करते हैं, ये आएगा पाँच माइनस तीन बटे दो, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन इसके अंदर कहीं ना कहीं मिस्टेक है, इसमें कहीं ना कहीं मिस्टेक है, ये वाला ऑप्शन सही होगा, कहीं लिखने के अंदर मिस्टेक हो गई है ना। चलो जी आगे चलता हूँ श्रीमान, आगे वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, हाँ जी ऑप्शन ही नहीं है। चलो जी x की वैल्यू बता दीजिए फटाफट से, x की वैल्यू बता दो, x की वैल्यू क्या होगी आपके पास। बहुत ही आसान सा सवाल आपके सामने, लेकिन प्रैक्टिस करनी है। चलो जी बोलिए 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 बोलिए, क्या होगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, एक बार जवाब देना है आपको। X की वैल्यू क्या होगी, x की वैल्यू क्या होगी, जवाब दो। सर x की वैल्यू निकालने के लिए मुझे y को तो इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है, y को इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा और मुझे तीन का डिवाइड करना पड़ेगा, सही समझे। तो आप इधर दो का डिवाइड कर दो पहले तो, क्योंकि y की वैल्यू निकालने के लिए दो का डिवाइड, तो वो होगा आपके पास कितना, पाँच माइनस दो बटा तीन, मतलब पहला एलिमेंट एक आएगा जो इन दोनों में आ रहा है, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन गलत है। फिर आपको क्या करना है, आप जब आ, क्या करोगे, इसको इधर जब ट्रांसफ़र आपने किया, इधर ट्रांसफ़र किया तो ये आया आपके पास जीरो माइनस जीरो माइनस तीन बटा दो, उसमें तीन का डिवाइड किया माइनस एक बटा दो, मतलब ये वाला ऑप्शन सही बैठ रहा है आपके, सही है क्या, सी ऑप्शन इसमें कहाँ बैठेगा, अच्छा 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 इन दोनों में से है ना, सही है, माइनस एक बटा दो, ए ऑप्शन आपका सही होगा, सही है क्या, ए ऑप्शन आपका सही है। चलो जी बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, करते रहिएगा, इसी तरीके से उड़ाते रहो क्वेश्चंस को। A option will be the सही राइट आंसर। आगे वाला सवाल ये रहा, एन की वैल्यू निकालनी है, एन की वैल्यू निकालनी है। कोई भी इक्वेशन जो आपके पास होती है उसको जैसे अपन ऐसे करते थे ना, x plus y y equal to three है और two x minus y equal to four है, तो दोनों को प्लस माइनस वे वाला तरीका इसके अंदर आपको अप्लाई करना है। एन की वैल्यू आपको बतानी है कि एन की वैल्यू क्या होगी, है ना। एन की वैल्यू बताओ, <clears throat> एम को कैंसिल करो और एन की वैल्यू बता दो। समझ नहीं आ रहा है तो भाई साहब <laughs> मैट्रिक्स अगर समझ में नहीं आया तो फिर भाई साहब तैयारी करना छोड़ दो, तैयारी करना ही छोड़ दो, समझ में नहीं आया तो। मैट्रिक्स जैसे टॉपिकों के अंदर अगर दिक्कत आपको आ रही है, क्योंकि ये सिंपलेस्ट टॉपिक है, सबसे सिंपल टॉपिक है। चलो जी, मुकेश सैनी ने आंसर दिया है ए ऑप्शन, और मुकुल सैनी ने आंसर दिया ए ऑप्शन, अमन सिद्धार्थ यादव ने सी ऑप्शन, राहुल राजपूत का बी ऑप्शन, उमेश कुमार का बी ऑप्शन। समझना, थोड़ा सा समझना कि सर आपको वैल्यू निकालनी है एन की, तो मैं क्या करूंगा, एम को गायब कर दूं, और एम को गायब करने के लिए मेरे को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई किया। अब आप क्या करो, इसमें से इसको माइनस कर दो, इसमें से इसको माइनस करोगे तो क्या बचेगा आपका, माइनस का एन। और जब आप माइनस करोगे, दो में से दो माइनस हुआ चार, माइनस चार में से ये माइनस हुआ माइनस का छः, छः में से ये माइनस हुआ कितना तीन, जीरो में से वो माइनस हुआ तीन, और आप इस माइनस से इसको मल्टीप्लाई कर दो, माइनस प्लस माइनस माइनस, तो देख लो माइनस का चार, छः, माइनस तीन, माइनस तीन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका B option. B option will be the right answer, B option इसका सही आंसर आएगा। सही है बेटा। ए ऑप्शन कैसे आ गया यार तुम्हारे, ए ऑप्शन कैसे आ गया? नीचे तो देखो यहाँ पे एक माइनस, ये जो माइनस तीन है ना, आपने एक ही ऑप्शन कैलकुलेट किया है। चलो सर आगे चलता हूँ मैं। आगे वाला सवाल ये रहा आप लोगों के लिए, इज सिंगुलर मैट्रिक्स. सिंगुलर का मतलब क्या होता है? सिंगुलर का मतलब होता है अव्युत्कर्मणीय। अव्युत्कर्मणीय मतलब आपके पास इस मैट्रिक्स के रिलेटेड जो आपके पास डिटर्मिनेंट आएगा उसकी वैल्यू होगी जीरो। इस मैट्रिक्स ए के रिलेटेड जो डिटर्मिनेंट आएगी उसकी वैल्यू जीरो होगी आपके पास। चलो जी जवाब दीजिएगा। हाँ जी बोलो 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 फटाफट से। ये जितने भी बच्चे लाइव हैं ये आपस में कंपटीशन करो कि यार सबसे पहले मैं आंसर दूंगा, ठीक है ना। चलो बोलो बोलो, क्या होगा आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर? बी ऑप्शन दिया है प्रदीप कुमावत ने, प्रदीप कुमावत का बी आंसर आया। और भी बच्चे आंसर देंगे, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर? बी होगा, डी होगा, ए होगा, कौन सा सही आंसर होगा?
जरा समझिएगा कि अव्युत्क्रमणीय है तो सर इसके कॉरस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट बनाता हूँ, जीरो एक माइनस का दो माइनस का एक जीरो और तीन, ये लेमडा माइनस का तीन और जीरो, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या कर दो, जीरो कर दो। इसकी वैल्यू जब जीरो आप करोगे तो इसके रेस्पेक्ट में प्रसार जीरो, इसके रेस्पेक्ट में वन, ये आपका इधर मल्टीप्लाई, ये इधर मल्टीप्लाई, तो आएगा माइनस का छः। इसके रेस्पेक्ट में अगर आप करते हो तो क्या आएगा तीन बराबर जीरो। तो सर यहाँ से लेमडा की वैल्यू आएगी आपकी टू, तो इसका मतलब इसका डी ऑप्शन राइट है सर, डी ऑप्शन राइट है, D will be the correct answer, D will be the correct answer. आगे चलता हूँ मैं, हाँ जी डी ऑप्शन सही आएगा। आगे चलो, आगे वाला question same as it is copy paste, same as it is copy paste is a singular matrix. Singular का मतलब होता है अव्युत्क्रमणीय, सिंगुलर का मतलब होता है अव्युत्क्रमणीय मैट्रिक्स हो, तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, जवाब दीजिएगा। क्या होगा आपके पास, थीटा की वैल्यू क्या होगी जब ये सिंगुलर मैट्रिक्स हो। सिंगुलर का मतलब अव्युत्क्रमणीय, जिसका इन्वर्स नहीं निकाला जा सकता है, और जिसका इन्वर्स नहीं निकाला जा सकता है उसके अंदर आपके पास सारणिक की वैल्यू जीरो होगी। चलो सर लगाइए, दिमाग लगाइए, क्या होगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट जो है वो जीरो होगा। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट में निकालता हूँ कैसे कि सर इसका साइन चेंज कर दो, इसकी वैल्यू निकालोगे तो आप इसके रेस्पेक्ट में प्रसार कर दो, ये इधर ये इधर मल्टीप्लाई, इसका मतलब सर ये आएगा कोस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा और बराबर कितना आएगा जीरो। इसका मतलब सर कोस टू थीटा बराबर जीरो, तो सर इसका मतलब ये तो sir cos pi by two के बराबर होता है ना, तो सर थीटा बराबर कितना आएगा, थीटा बराबर आएगा पाई बाई फोर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या होगा, D option, D option will be the right answer. सही है बेटा। चलो आगे चलता हूं श्रीमान, आगे वाला क्वेश्चन फिर आपके पास वही सेम ही कॉन्सेप्ट, सेम ही कॉन्सेप्ट का सवाल। सिंगुलर मैट्रिक्स अगर आपके पास हो तो find the value of lambda, lambda की वैल्यू फाइंड आउट करनी है अगर आपके पास ये मैट्रिक्स सिंगुलर हो। चलो जी जवाब दीजिए सर, जवाब दीजिए, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, फटाफट से क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, कौन सा ऑप्शन आपके पास सही होगा, फटाफट से। एक एक बच्चा आपस में कंपटीशन करेगा, ठीक है ना, हाँ आपस में कंपटीशन करेगा। वो I love my parents line जो लिखवाता हूँ ना, उसी के पीछे यही तो राज है, क्योंकि मैं बार बार आपको चार लाइनें बोल देता हूँ, ठीक है ना, और वही लाइनें एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, शायद थोड़ा सा जोश आ जाए तो I love my parents comment कर देना। चार लाइनों अगर आपको बढ़िया लगे तो कमेंट में आई लव माई पेरेंट्स लिख देना।
नींद अपनी खोकर, नींद अपनी खोकर सुलाया हमको, आँसू अपने गिराकर हंसाया हमको, कभी दर्द न देना उस खुदा की तस्वीर को, कभी दर्द न देना उस खुदा की तस्वीर को, प्यार से कहते हैं माँ बाप जिनको, प्यार से कहते हैं माँ बाप जिनको। चलो जी, तो ये चार लाइनें अगर दिल में उतरी हो तो भाई कमेंट में I love my parents लिख देना। तो चलो सर, यहाँ पर अपन इसको सिंगुलर मैट्रिक्स को सोल्व करते हैं। वन टू थ्री, यहाँ पर आपके पास थ्री फोर फाइव, ये लेमडा प्लस टू, ये है एट और ये है टेन, ठीक है ना। आगे धीरे धीरे जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आप एक्सटेंशन करना सीख जाओगे, ठीक है। चलो जी, कर दिया होगा। आंसर क्या आया इस क्वेश्चन का? डी आंसर, बी आंसर। चलो सबके अलग अलग आ रहा है, मैं कैलकुलेट कर देता हूँ। चालीस माइनस चालीस जीरो, और थ्री के रेस्पेक्ट में जब करोगे तो कितना आ जाएगा, बीस माइनस का चौबीस, और प्लस लेमडा प्लस टू के रेस्पेक्ट में जब आप करोगे तो कितना आएगा, दस माइनस बारह मतलब माइनस दो बराबर कितना आएगा, जीरो। तो ये तो आएगा कितना, माइनस चार मतलब बारह और माइनस का टू लेमडा माइनस का फोर बराबर जीरो। इससे आपके पास लेमडा बराबर जो वैल्यू आएगी वो आएगी चार, लेमडा बराबर चार, इसका मतलब इसका बी ऑप्शन राइट है। हाँ जी, बी ऑप्शन राइट है। आगे चलो श्रीमान, आगे वाला क्वेश्चन, आगे वाला क्वेश्चन जो एयरफोर्स के एग्जाम में आया था, एयरफोर्स के एग्जाम के अंदर आया था, जहां पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। कौन सी मैट्रिक्स आपको ये दिख रही है, कौन से टाइप की ये मैट्रिक्स आपको दिख रही है, जरा जवाब तो दीजिए सर, जवाब दीजिएगा। क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? एक शून्य आव्यूह, सी ऑप्शन दिया राम किशोर ने, निम्न त्रिभुजीय। क्या बात है, क्या बात है भाई, दिल दिमाग में बैठ गया होगा ये वाली चीज, जिन्होंने कॉन्सेप्ट पढ़ ली है ना उनके तो दिमाग में बैठ जाएगी कि सर अगर नीचे ट्रायंगल बनता है ना सर, देखो ये, ये एलिमेंट तो नॉन जीरो, इसके ऊपर वाले एलिमेंट जीरो, तो ट्रायंगल तो नीचे बना, नीचे बना तो सर इसको क्या कहा जाएगा, सर इसको कहा जाएगा लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन। एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जिसने गलत आंसर दिया हो, दिल से आपको सैल्यूट करता हूं मैं अगर आपने ऐसे कॉन्सेप्ट पढ़ लिए हैं। चलो सर आगे समझिएगा, ये इसका छोटा भाई धर्म भाई, ठीक है ना। तो मैंने आपको डेफिनेशन लिख के बताई थी, देखें डेफिनेशन लिख के बताई थी, जरा दिमाग लगाइएगा थोड़ा सा, है ना, थोड़ा सा दिमाग लगा के फिर आंसर देना, ठीक है, कि कौन सा तो जीरो करते हैं कौन सा जीरो नहीं करते हैं। ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स के अंदर upper triangular, upper triangular matrix मतलब अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स जो अपन बनाते हैं कि सर इसके अंदर ऊपर वाले एलिमेंट ये तो नॉन जीरो, और यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे जो होंगे वो क्या होते हैं, जीरो। तो इन तीनों के अंदर आई ज़्यादा होता है कि जे ज़्यादा होता है, इन तीनों में कौन सा ज़्यादा होता है?
चलो जी, बच्चों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया है, बच्चों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया कि सर ये जो तीन एलिमेंट होते हैं, ये वाला एलिमेंट तो होता है sir A two one, sir ये वाला एलिमेंट होता है ए थ्री वन, सर ये वाला होता है ए थ्री टू होता है। तो इन तीनों के अंदर अगर आप देखोगे कि पहले नंबर वाला एलिमेंट ज़्यादा है, इसका मतलब आई जब जे से ज़्यादा हो तब आपके पास ए आई जे क्या होगा, ज़ीरो, और बाकी के अंदर आपके पास नॉट इक्वल टू ज़ीरो। जब आई जे से ज़्यादा हो, आई जब जे से ज़्यादा हो तो ए आई जे जीरो होना चाहिए, तो आपके पास इसका राइट आंसर बी ऑप्शन छप जाएगा। ए ऑप्शन कैसे दिया बेटा, A I J not equal to zero, A I greater than J के लिए। सर अगर ये नॉट इक्वल टू जीरो हो गया ना तो आपके पास ये ट्राइंगल नहीं बनेगा, सीधी सी बात है। आगे चलता हूं मैं, आगे चलता हूं। आगे वाला क्वेश्चन फिर से सिंगुलर मैट्रिक्स का आ गया, फिर से सिंगुलर मैट्रिक्स का सवाल आया सर। सिंगुलर मैट्रिक्स का सवाल शायद same as it is copy paste है, पहले इसे क्वेश्चन करवा चुका हूं मैं, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसके नाम में। ये नाम लिखा हुआ जाता है, कई बार यही नाम है ना हिंदी के अंदर भी लिखा हुआ जाता है ऐसा सिंगुलर, तो बच्चे देखते हैं कि यार ये एक साला पढ़ा हुआ था, जीरो होता है कि नहीं जीरो होता है। चलो जी उड़ाओ, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, उड़ा दो एक एक करके। कि सर सिंगुलर मैट्रिक्स में हमने ये देखा कि सर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है ना वो होता है सर जीरो, तो जीरो जीरो एक माइनस का दो माइनस का एक जीरो और तीन, लेमडा माइनस का थ्री और जीरो, इसके कॉरस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट होगी जीरो। सर जब आप इसके रेस्पेक्ट में जब एक्सटेंशन करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ये आएगा आपके पास माइनस का छः है ना, और इस लेमडा के रेस्पेक्ट में करोगे तो ये रिपीट हुआ है क्या क्वेश्चन, तो ये आ जाएगा आपका तीन है ना, तो यहाँ से लेमडा बराबर कितना आया दो, रिपीट हुआ है शायद। तो आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी ऑप्शन। चलो सर आगे चलता हूँ, आगे वाला सवाल ये रहा, आप बताइएगा, बहुत ही सीधा सा सवाल है, बहुत ही सीधा सा सवाल है, मुझे तो बताने की शायद ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, उससे पहले ही आप स्पैम कर दोगे कमेंट बॉक्स में कि सर ये आएगा, मत बताओ आप, तो हमने सही किया है। चलो जी फेंको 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 जवाब फेंको बेटा, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा आपके पास इस क्वेश्चन का सही आंसर, जवाब देना देखें क्या होगा क्वेश्चन का सही answer. D answer, D answer, D answer, क्या बात है कि सर जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे, इससे मल्टीप्लाई करोगे वन आ जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई ऐड किया जीरो, तो शायद मुझे लगता है जहां तक डी ऑप्शन राइट है, डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ता हूं मैं, आगे बढ़ता हूं, ये वाला सवाल ये आया, चलो जी ध्यान से देखिएगा, आई जो है वो आपके पास एक मात्रक आव्यूह है, मात्रक मतलब इकाई या यूनिट या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। तो थ्री आई जो आपके पास होगा वो कौन सा मैट्रिक्स होगा ये आपको बताना है। थ्री आई जो मैट्रिक्स आपके पास होगा वो कौन से टाइप का मैट्रिक्स होगा, चलो जी जवाब दीजिए, देखें क्या होगा सर, फटाफट से देखें क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। <laughs> अच्छा चलो जी, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। चलो मैं आपको बता देता हूँ कि आई जो मैट्रिक्स अगर आपके पास है तो सर वो आपके पास one zero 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 one zero और ज़ीरो ज़ीरो वन, ये आपके पास एक मैट्रिक्स है। सर मैंने बोला कि थ्री आई क्या होगा, तो आप क्या करोगे कि सर इसको तीन से मल्टीप्लाई करूंगा, तीन तीन और तीन, और बाकी के सर बाकी के जो होंगे वो होंगे आपके ज़ीरो। तो सर इस मैट्रिक्स को आप क्या बोल दोगे कि सर ये जो मैट्रिक्स है वो क्या है आपके पास, वो है सर स्केलर। स्केलर का मतलब है सर अदिश। तो भाई ये वाला कंफ्यूज करने वाला सवाल था, लेकिन इसमें भी आपने सही आंसर दे दिया है सी ऑप्शन। चलो जी बहुत बढ़िया है, आगे चलते हैं सर। आगे वाला क्वेश्चन ये रहा, मैंने कहा था आपको एक ही एलिमेंट, अब पहले देख लो कि कौन सा एलिमेंट कैलकुलेट करना है। आठ इसमें, आठ इसमें, आठ इसमें मत करना आठ वाले को सर, बीस इसमें, बीस इसमें, माइनस बीस इसमें, ये कर सकते हो आप, है ना। आप ये वाला काउंट करिएगा, आप सात माइनस सात ये वाला काउंट कर सकते हो, या तो आप ये वाला एलिमेंट काउंट करना डायरेक्ट ही, ये वाला मत करना, पहले वाला एलिमेंट काउंट मत करना क्योंकि वो तीनों में सेम है। चलो जी जवाब दीजिए क्या होगा। डायरेक्ट ही एक एलिमेंट को ले लो आप, उसी में प्लस माइनस करके उसी को चेक कर लो, बस डायरेक्ट ही चेक करना है। चलो जी बोलो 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 बोलो, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, जरा समझिएगा तो कि सर अगर मैं ये वाला एलिमेंट कैलकुलेट करूंगा तो पाँच को इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आएगा सर फिफ्टीन, सर तीन को इससे मल्टीप्लाई माइनस का छः, सर उसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का दो, तो सर कितना आएगा सात। तो सात वाला सर ये ऑप्शन तो माइनस सात है, सरासर झूठ बोला, इन दोनों में से कोई सा सही है। तो इन दोनों में फ़र्क किसका है सर, इसका है नाइन का फ़र्क है, नाइन और माइनस नाइन है, तो फोर्थ कैलकुलेट कर लेंगे। इसको पाँच से मल्टीप्लाई किया जीरो, उसको तीन से मल्टीप्लाई किया माइनस नौ, उसको माइनस दो से मल्टीप्लाई किया तो आंसर माइनस नौ आएगा, इसका मतलब बी ऑप्शन। देखो ज़्यादा नहीं करनी पड़ी कैलकुलेशन, नहीं तो आप इसमें वैल्यू रख के फिर पूरे एलिमेंट कैलकुलेट नहीं करने होते हैं, टाइम नहीं होता है एग्जाम में इतना, एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है कि पूरे एलिमेंट अपन काउंट करें, ठीक है। चलो जी आगे चलते हैं, आगे वाला सवाल ये रहा, आगे वाला सवाल आ चुका और डायरेक्ट माइंड कैलकुलेशन का सवाल है sir. Direct mind calculation, x की वैल्यू निकालनी है सर, एक्स की वैल्यू क्या होगी आपके पास, एक्स की वैल्यू फटाफट से एक्स वाई की वैल्यू बतानी है, कौन सा ऑप्शन राइट होगा, कौन सा ऑप्शन राइट होगा। चलो जी बोलिए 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 क्या होगा सर, एक्स की वैल्यू निकालनी है ना। तो अब आप अगर कोई बच्चा इनसे कैलकुलेशन कर रहा है ना तो वो सरासर मूर्ख है, क्योंकि इनसे कैलकुलेशन करने से एक्स थोड़ी आएगा, जहां से एक्स आएगा उसी की कैलकुलेशन करो। कैसे सर, इसको इसके अंदर ऐड करो सर, इसमें से इसको माइनस करो सर, इसका मतलब सर एक्स माइनस टू बराबर तीन माइनस दो करेंगे तो एक, सर इससे एक्स बराबर कितना आएगा तीन, तो सर ये माइनस तीन झूठ बोला, माइनस तीन झूठ बोला। अब y की वैल्यू और काउंट कर लो, इसको इसमें ऐड किया तो सर y plus का फोर, और सर तीन माइनस एक करोगे तो y बराबर आपके पास जो आएगा वो माइनस दो आएगा सर, और माइनस दो आपके पास कौन से ऑप्शन में दिख रहा है सर, इस ऑप्शन में दिख रहा है, तो बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अभी भी काफी बच्चे सी आंसर दे रहे हैं, अब क्या सोच समझ के दे रखे हैं, भगवान मालिक है सर आपका तो। <laughs> चलो जी, हाँ, माइनर मिस्टेक से सिंपल आता हुआ क्वेश्चन गलत हो जाए तो दुख उसी का होता है। जैसे क्रिकेट के अंदर कोई बल्लेबाज जब रन आउट हो जाता है ना तो उसको बहुत दुख होता है, क्योंकि वो दूसरों की गलती से होता है, थोड़ी सी मिस्टेक से होता है। आगे चलता हूं सर, आ लो लो जी जवाब दीजिएगा। मैंने बिल्कुल आपके दिमाग में स्कैन कर रखा है ये वाला सवाल, दिमाग में स्कैन कर दिया था सुबह जब मैंने कॉन्सेप्ट बताए थे आपको, तो दिमाग में स्कैन कर दिया था मैंने ये वाला क्वेश्चन आपके। चलो जी बोलिएगा बोलिएगा। और अगर आपको लगता है कि यार ये आर एस सर की जो टीम है, ये जो आर्मी है, आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत करती है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट बताए उन्हीं टाइप के क्वेश्चन जब हम लेके आते हैं कॉन्सेप्ट कवर हो जाते हैं। अगर लगता हो तो क्लास को आप शेयर कर दिया करो अपने दोस्तों के साथ में, या आप सजेस्ट कर दिया करो उनको, ठीक है ना, ताकि आपके लिए हम अलग-अलग प्लानिंग सोचते रहें, ठीक है ना। ये हमारे को भी मोटिवेशन मिलता है जब बहुत बढ़िया बढ़िया कमेंट जब हम देखते हैं बच्चों के क्लास सेव होने के बाद में, तो हमारे को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन फील होता है कि यार ये हमारी आर्मी है जो हमारे लिए जैसे हम लगे हुए हैं उसका एप्रिसिएशन कम से कम कमेंट में तो दे देती है। चलो जी, कि सर पहला स्टेटमेंट बोला प्रत्येक इकाई आव्यूह अदिश होता है क्या, सही बोला क्या? प्रत्येक यूनिट मैट्रिक्स हमेशा आई ये होता है स्केलर। प्रत्येक अदिश इकाई होता है क्या, गलत बोला। प्रत्येक विकर्ण आव्यूह एक अदिश होता है क्या, इकाई होता है क्या, नहीं होता। एक वर्ग आव्यूह जिसका प्रत्येक अवयव एक हो इकाई होता है क्या, नहीं होता। सही आंसर है आपका ए ऑप्शन। ए ऑप्शन आपके पास सही है। और ऐसे स्टेटमेंट वाले जब क्वेश्चन आए तो हर एक ऑप्शन पर करो आप, है ना, फिर दिमाग लगाया करो। आगे चलता हूं मैं, आगे वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, जवाब दीजिएगा कि ये जो मैट्रिक्स आपके पास है वो कौन सी है, क्योंकि सर ये दो तो मैंने पढ़ाई नहीं, सममित मैंने पढ़ाया नहीं, विषम सममित अभी पढ़ाया नहीं, तो उनके तो क्वेश्चन आ ही नहीं सकते। तो इन दोनों में से आपका सही जवाब कौन सा होगा, बी और सी में से। बी और सी में से सही जवाब कौन सा होगा? चलो जी जवाब दो भाई, क्या होगा, क्या होगा आपके पास इस क्वेश्चन का सही आंसर? आप देखिएगा कि सर विकर्ण आव्यूह के अंदर तो विकर्ण के जो एलिमेंट होते हैं वो नॉन जीरो होते हैं, बाकी के सारे जीरो, इसका मतलब ये तो गलत बोला। सर ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स सर ऊपर बनने वाला ट्रायंगल के अलावा सारे ही जीरो हैं, इसका मतलब ये सही बोला कि आपके पास अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स इसमें बन रही है। चलो जी आगे चलता हूं सर, आगे वाला क्वेश्चन, आगे वाला क्वेश्चन, ए और बी को माइनस करना पॉसिबल कब है? ए और बी को माइनस करना या प्लस करना पॉसिबल कब होता है? जरा दिमाग लगाइए सर।
ठोक दो ठोक दो ठोक दो फटाफट से, कमेंट बॉक्स में आंसर ठोक दो बेटा। क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर? P इंटू क्यू और R इंटू एस दोनों के ऑर्डर हैं आपके पास। इसका ऑर्डर है P इंटू क्यू का और इसका ऑर्डर है R इंटू एस का। तो आपको बताना है कि माइनस करना कब पॉसिबल है, और बेटा माइनस करना पॉसिबल तब होता है जब इनका ऑर्डर इक्वल होता है, ऑर्डर बराबर। ऑर्डर बराबर कैसे सर? P बराबर तो R और Q बराबर S, P बराबर R और Q बराबर S। तो इसका सी ऑप्शन आपके पास राइट होगा। एक एक बच्चे ने सही आंसर दिया है, यही तो है सर कॉन्सेप्ट की ताकत। लो सर संभालिए फिर इस क्वेश्चन को। आपको ए मैट्रिक्स इससे बनानी है और इसके अंदर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक या दो से ज़्यादा एलिमेंट काउंट ही न करें। आप समझो इसके अंदर है ना कि कौन सा डिफरेंट आ रहा है। डिफरेंट देखो, डिफरेंट देखो, डिफरेंट देखो, डिफरेंट, ये रहा डिफरेंट। तो आप इन तीनों में से मतलब ये वाला एलिमेंट, यहाँ पे जो एलिमेंट आता है ना वो काउंट करोगे आप। ऐसे नहीं कि पूरे ही एलिमेंट कैलकुलेट करने बढ़ जाए। ये बोर्ड का एग्जाम नहीं है कि आपके सौ में से सौ आने हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपको थोड़ा सा हटके काम करना पड़ेगा। चलो जी देख लो, ये वाला एलिमेंट जो है वो आप काउंट करो और फिर देखो आपका आंसर सही मिलेगा। चलो जी सी आंसर बच्चों ने ठोक दिया है कि सर यहाँ पे जो एलिमेंट होता है वो क्या होता है, ए टू वन होता है, ए टू वन होता है। तो आई की वैल्यू तो टू, जे की वैल्यू वन, टू रखोगे कितना छः, और जे की वैल्यू अगर वन रखोगे माइनस का दो बटे आपके पास, तो आपका ये आएगा दो, तो दो आपके पास ये वाला ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। सही है बेटा, हाँ जी बी ऑप्शन आपका सही है। ऐसे अपन एक ही एलिमेंट काउंट करेंगे टाइम को ध्यान में रखते हुए। चलो जी बताइए, x का आपको मैट्रिक्स बताना है। X जो मैट्रिक्स होगा वो क्या होगा? X जो मैट्रिक्स आपके पास होगा सर वो क्या होगा, फटाफट से बता दीजिए। X मैट्रिक्स क्या होगा? इसमें भी मैं आपको वही सजेस्ट करूंगा कि सर दो और दो तो इसमें मिल रहा है, यहाँ पे सात, सात बटा दो मिल रहा है। ये वाला देखो, ये वाला देखो, ये वाला देखो, जो आपके पास डिफरेंट हो ना तीनों में, उनको आप उस एलिमेंट को ही काउंट करें तो उससे आपको फायदा हो सकता है। चलो जी करो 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 करो, फाइंड आउट करो फटाफट से, देखें क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर। कि सर अगर ये वाला एलिमेंट काउंट करने जाएंगे, इस माइनस को जब इधर किया तो ये इधर आके हो गया प्लस का, और चार माइनस दो के अंदर अगर जब ये जुड़ेगा, या आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, माइनस चार को उधर ले गए, माइनस का दो पहले से है, ये होगा प्लस का चार, और इसका आप दो से डिवाइड कर दो तो सर एक बचेगा, और एक आपके पास इस ऑप्शन में आ रहा है। कुछ नहीं करना पड़ा, ये कैलकुलेशन सॉर्ट करने के फंडे हैं, है ना। चलो सर आगे वाला सवाल ये रहा, आगे वाला सवाल ये रहा, के इंटू ए बराबर अगर ये है तो आप जवाब दीजिएगा, आपके पास के का ए का बी का वैल्यू क्या होगा, क्या होगा वैल्यू आपके पास के ए और बी का, के ए और बी का वैल्यू क्या होगा, फटाफट से बताओ, फटाफट। बड़ा सीधा सा सवाल है।
हाँ जी बोलो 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 बोलो। चलो जी देख लेते हैं सर, जब k इंटू ए करेंगे तो ये क्या आएगा आपके पास k, ये आएगा सर टू के, सर ये क्या आएगा थ्री के, और ये क्या आएगा सर माइनस का फोर के, है ना। ऐसा आप इसको बराबर कर दो, इसका मतलब सर k बराबर तो आया जीरो। ओहो काम खत्म हो गया है। जब k बराबर आपके पास जब जीरो आया, k इंटू ए बराबर k इंटू ए किया मैंने, और ये जो मैट्रिक्स है आपके पास जीरो थ्री ए, ये है टू बी और ये है आपके पास ट्वेंटी फोर, सही है। तो सर यहाँ से अगर मैं काउंट करता हूँ तो ये तो आया आपके पास जीरो, ठीक है, के बराबर जीरो तो ए बराबर बी बराबर, ये तो क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन में मिस्टेक है। हाँ जी बेटा सबके लिए है, सबके लिए है। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन के अंदर लोचा है, कहीं ना कहीं लोचा है, क्वेश्चन के अंदर पूरा पूरा लोचा है। के ए और बी का मान कैलकुलेट करो, के का मान तो जीरो आ गया, ये तो लोचा है सर, सरासर मिस्टेक है। अच्छा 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 अच्छा, ये जीरो आएगा, अच्छा समझ गया सर, चलो जी समझ गए समझ गए। अब आपको काउंट करना है कि ये पहला तो जीरो के बराबर जीरो है, इसका मतलब सर टू के बराबर कितना आएगा थ्री ए, और सर थ्री के बराबर आपके पास आएगा टू बी, थ्री के बराबर आएगा आपका टू बी, और सर माइनस फोर के बराबर आएगा ट्वेंटी फोर। तो सर इसे के बराबर माइनस का छः आ गया, के बराबर तो माइनस छः ये तीनों में है, ठीक है। माइनस छः जब आप यहाँ पे रखोगे माइनस बारह में तो माइनस चार आएगा, इसका मतलब सही ऑप्शन ये बोला, C option will be the right answer, सही है ना। हाँ बिल्कुल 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 समझ गया, चलो जी बहुत ही बढ़िया है, C option will be the right answer. आगे चलता हूं मैं, आगे वाला सवाल ये रहा सर, आगे वाला सवाल ये रहा, अव्युत्क्रमणीय आव्यूह हो तो x की वैल्यू क्या होगी, x की value, find the value of x for this. चलो जी क्वेश्चन सही है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है क्वेश्चन। चलो सर जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का। चलो जी बोलो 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 फटाफट से बोलो। सिंगुलर मैट्रिक्स है और सिंगुलर मैट्रिक्स के लिए x का वैल्यू क्या होगा कि सर आपने कहा कि सर सिंगुलर के लिए क्या करते हैं हम, हम ये करते हैं कि इसके कोरस्पॉन्डिंग जो डिटर्मिनेंट है उसकी वैल्यू जीरो कर देते हैं, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो कर दो और बता दो भाई क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। <clears throat> कि सर मैं टू प्लस एक्स के रेस्पेक्ट में जब एक्सटेंशन करूंगा तो ये इधर मल्टीप्लाई ये इधर मल्टीप्लाई तीन बचेगा। सर जब मैं इसके रेस्पेक्ट में करूंगा माइनस तीन आएगा और ये आएगा माइनस का पाँच माइनस का टू एक्स, माइनस का पाँच माइनस का टू एक्स, ठीक है। इसके रेस्पेक्ट में अगर सर मैं करूंगा तो ये आएगा आपके पास वन प्लस एक्स और बराबर कितना आएगा सर जीरो। तो सर यहाँ से कितना आएगा सिक्स प्लस का आपके पास थ्री एक्स और प्लस आपके पास आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस आपके पास सिक्स एक्स और प्लस का फोर प्लस का फोर एक्स और बराबर कितना आएगा जीरो। चार और तीन सात, तो आपके पास कितना बचेगा एक्स बचेगा, ठीक है। और पंद्रह और छः इक्कीस और पाँच ये आएगा आपका क्या, एक मिनट कहीं मिस्टेक है क्या, देखो देखें इसके रेस्पेक्ट में अगर अपन करते हैं तो तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तीन पाँच माइनस का दो मतलब तीन सही है। माइनस तीन के रेस्पेक्ट में किया, माइनस का पाँच माइनस का दो एक्स, चार के रेस्पेक्ट में किया तो ये आएगा वन प्लस एक्स आएगा, सही है। तो इसका मतलब छः प्लस आपका तीन एक्स, छः प्लस तीन एक्स और आएगा आपके पास पंद्रह और पंद्रह प्लस आएगा, सॉरी ये पंद्रह प्लस छः एक्स आएगा। तो छः और चार दस तीन तेरह, तो आपका माइनस की संख्या आएगी इक्कीस, ये आएगा आपका माइनस का पच्चीस बटे माइनस आएगा, माइनस आएगा, माइनस का पच्चीस बटे तेरह, ये आ रहा है क्या, माइनस पच्चीस बटे तेरह, बी ऑप्शन सही है, चलो सही है। आगे चलता हूं मैं, आगे वाला क्वेश्चन ये रहा, एक्स वाई जेड और डब्ल्यू की वैल्यू बताओ, और इसमें ज़्यादातर तरीका वही लगता है जो सेट करता है। कोई भी एक इक्वेशन को सेट करवा लो आप ऑप्शन रख के, है ना, कोई भी एक ऑप्शन रख के सेट करवाओगे तो वो तरीका ज़्यादा बेटर रहेगा इसमें। चलो सेट कराओ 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 फटाफट से। अरे मेरे भाई सेव है प्लेलिस्ट के अंदर, सेव हो जाती है, अब क्या बच्चे की जान लेगा तू यार कमेंट कर करके। <coughs> सेव हो जाती है यार, हाँ प्लेलिस्ट में सेव हो जाती है। अनिल कुमार जी क्लास सेव हो जाती है। चलो जी बोलिए, आप क्या करोगे कि सर इसको इसके बराबर कर दूं मैं, बिल्कुल सही बोले आप कि सर x प्लस वाई बराबर चार, तो सर ये x की ये y की वैल्यू है, दो और दो रखोगे चार, सेट बैठ रहा है, ये वाला गलत है, ये वाला गलत है, सरासर गलत, कुछ नहीं करना आपको, कुछ नहीं करना मुझे, कुछ नहीं कहना मुझे। <laughs> चलो जी आगे श्रीमान, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन अव्युत्क्रमणीय है, सिंगुलर अगर मैट्रिक्स है तो आप ए की वैल्यू बता दीजिए, सिंगुलर अगर मैट्रिक्स है तो ए की वैल्यू क्या होगी, क्या होगी आपके पास ए की वैल्यू, जवाब दो फटाफट से। चलो कल की जो कॉन्सेप्ट की क्लास होगी उसको बिल्कुल मिस मत करना, ठीक है ना। कल की क्लास के अंदर सुपर कॉन्सेप्ट दूंगा आपको, है ना, क्योंकि आज की क्लास में तो डेफिनेशंस वगैरह थी जो सुबह की क्लास हुई थी। कल की क्लास में मिलेंगे जो कॉन्सेप्ट आपको जो जरूरी होते हैं, सिमेट्रिक स्क्यू सिमेट्रिक के ये वाले, है ना, कल सुबह साढ़े नौ बजे वाली क्लास में। चलो जी, तो आप क्या करोगे, इसको क्या करोगे, four A minus four equal to zero. Sir यहाँ से ए बराबर कितना आया, वन, तो सर सही बोला, बी ऑप्शन आपका राइट है, बी ऑप्शन राइट है। आगे चलो सर, आगे वाला श्रीमान x का वैल्यू क्या होना चाहिए, इसमें भी आप जो डिफरेंट एलिमेंट है वो ही काउंट करना। फिर आपको मैं बात बात ये बार बार यही चीज़ बोल रहा हूँ, आप देखो डिफरेंट कौन सा है, और डिफरेंट आपको नज़र आ रहा होगा ये वाला, ये वाला, ये वाला, इस, इस ये जो आपके पास स्पेस है ना, ये जो प्लेस है उसका एलिमेंट आप काउंट करो, है ना। चलो जी बोलिए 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 बोलिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा, x की वैल्यू क्या होगी, क्या होगी आपके पास एक्स की वैल्यू? देखें कितने बच्चे सही जवाब दे पाते हैं। डिफरेंट एलिमेंट को काउंट करो, उसी से पता चलेगा राइट आंसर क्या होगा आपका। तो सर इसको पता करने के लिए मुझे इसको इधर, ये वाला है ना, इसको इधर भेजना पड़ेगा और वो होगा माइनस का। तो सर आठ में से दो गया, कितना आया छः, छः को दो से डिवाइड किया तीन आएगा। तो तीन आप देख लो इसी एक ही ऑप्शन में दिख रहा है कि डायरेक्ट आंसर आपका हो गया। आ गई बात समझ में? क्वेश्चन को सोर्ट इस तरीके से करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। लो जी सर, आगे वाला सवाल ये रहा, ए प्लस बी बराबर ये है, ए माइनस टू बी बराबर अगर ये है तो ए की वैल्यू बता दीजिए सर, ए की वैल्यू क्या होगी? फटाफट से ए की वैल्यू क्या होगी? तो आपको बी को हटाना पड़ेगा और बी को हटाने के लिए आप क्या करोगे, कैलकुलेशन कैसे करोगे देख लो आप अपने हिसाब से। हाँ जी, वैल्यू जो आपको काउंट करनी है वो ए की काउंट करनी है, तो बी को हटाना पड़ेगा और बी को हटाने के लिए क्या करोगे बोलो फटाफट। चलो सर बी को हटाने के लिए हम करेंगे इसको टू से मल्टीप्लाई, तो इसका मतलब सर टू ए प्लस का टू बी और इसको टू से मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो ये होगा टू ज़ीरो टू और टू, है ना, ऐसा आप इसको प्लस कर दो तो सर ये आएगा आपके पास क्या थ्री ए, और जब प्लस करोगे तो आपके पास ये आ जाएगा वन, ये आएगा वन, ये आएगा टू, ये आएगा वन, और आप डिवाइड कर दो तीन से, इसका मतलब one by three, one by three, two by three, one by three. Question का राइट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन, है ना, सी ऑप्शन राइट होगा, डी नहीं हो सकता बेटा। चलो सर आगे चलते हैं, बताइएगा निम्न में से कौन सी जो मैट्रिक्स है वो ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स है? बताइएगा कौन सी ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स है, ऊपरी त्रिभुजाकार। <laughs> अब देखो अब आया है कंफ्यूज करने वाला सवाल, कंफ्यूज करने वाला सवाल अब आया है, ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स कौन सी होगी, ऊपरी त्रिभुजाकार मैट्रिक्स कौन सी होगी, दिमाग लगाओ। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है ये, कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है। देखते हैं इसके अंदर बच्चे काफी कंफ्यूज हो सकते हैं कि सर ट्रायंगल कहाँ बनाए, ट्रायंगल लगाओ दिमाग लगाओ, देखें मैं भी देखता हूं कि आप कहाँ दिमाग लगाते हो, देखें कहाँ दिख रहा है ट्रायंगल, कि यहाँ नहीं दिख रहा क्या ट्रायंगल, कि सर ये ट्रायंगल बना इसके अलावा सारे जीरो, सर ये ट्रायंगल बना इसके अलावा सारे जीरो, सर ये ट्रायंगल बना तो है कोई बात नहीं, इंक्लूड तो हो सकता है ये नीचे वाले जीरो, सर इसके अंदर ये तो नहीं हो सकता, इसका मतलब ये तो बोल दिया आपने, ये तो नहीं हो सकता सर, इनमें तो ऊपर ही बन रहा है। तो इसमें एक चीज़ आप और ध्यान रखना, ये ट्रायंगल व्रायंगल जो बनाते हैं ना वो हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर ही बनाते हैं, इसका मतलब ये दोनों गलत और ऑप्शन कौन सा सही है, बी ऑप्शन। समझ गए? हाँ जी बी ऑप्शन सही है, कंफ्यूज मत होना एग्जाम में आ जाए तो। चलो जी आगे बढ़ता हूं मैं। चलो बताओ क्या होगा आपके पास x की y की वैल्यू, x की वैल्यू और y की वैल्यू क्या होगी, है ना। चलो जी जवाब दीजिए, क्या होगी आपके पास x की वैल्यू और y की वैल्यू क्या होगी? जवाब देना है आपको, x की और y की वैल्यू क्या होगी, जल्दी बोलो सर। X की वैल्यू और y की वैल्यू क्या होगी?
बोलो जी। <laughs> अच्छा चलो जी, बोलो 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 फटाफट से। सर एक्स और वाई की वैल्यू के लिए काउंट करूंगा, इसका कंपैरिजन करूंगा, इसका कंपैरिजन करूंगा, इसका, तो इधर तो कितना है चार, माइनस माइनस प्लस, उधर जाके माइनस का तीन, तो एक्स की वैल्यू सर वन आएगी। इसका मतलब ये गलत, ये गलत, ठीक है, दो ऑप्शन तो कट गए। अब y की वैल्यू के लिए सर ये, ये और ये, इसका मतलब सर सिक्स माइनस वाई बराबर आया फोर, इसका मतलब सर y बराबर कितना आया दो, इसका मतलब सर सही ऑप्शन कौन सा आया, ये आया। आ गई बेटा बात समझ में, सी ऑप्शन राइट होगा। चलो जी बताओ इसमें से स्केलर जो मैट्रिक्स है, अदिश मैट्रिक्स कौन सा होगा, अदिश मैट्रिक्स आपके पास कौन सा होगा, बोलिए सर, अदिश मैट्रिक्स आपके पास कौन सा होगा इसमें से, स्केलर मैट्रिक्स कौन सा होगा अदिश। चलो जी बोलो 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 भाई, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा आपके पास क्वेश्चन का सही आंसर। चलो जी बच्चों ने जवाब दे दिया कि सर आपके पास डायगोनल के जो एलिमेंट है वो बराबर होने चाहिए और वो नॉट इक्वल टू जीरो भी होना चाहिए ना, तो आपका सी ऑप्शन सही है। इसमें भी देखो है तो बराबर लेकिन जीरो है, इसका मतलब ये नहीं होगा, ठीक है ना, नॉट इक्वल टू जीरो। हाँ आगे चलता हूँ सर, आगे वाला सवाल ये रहा, थोड़ा सा लैंग्वेज में फंसाने की कोशिश करिए, लैंग्वेज में फंसाने की कोशिश करिए क्वेश्चन में, लैंग्वेज में फंस जाओगे देख लो एक बार। यदि किसी वर्ग मैट्रिक्स में ए आई जे बराबर जीरो है और आई और J not equal to zero है तो ए आपके पास जो होगा वो क्या होगा, बोलो जी। इसकी कॉन्सेप्ट क्लास कब है, तो बेटा आप नए हो शायद, मैं आपको बता दूं कि 9:30 ए एम पर, 9:30 ए एम पर सुबह रोज, है ना, कॉन्सेप्ट की क्लास होती है और 12:15 पे जो क्लास होती है हमेशा, है ना, ये आपके पास इसमें कॉन्सेप्ट, इसमें प्रैक्टिस होती है, तो कॉन्सेप्ट वगैरह सब पक्के हो जाते हैं। चलो जी बेटा, बुक कोई सी भी परचेज नहीं करनी है, अगर आपको अभी भी मेरा ये वाला मटेरियल अगर कम लग रहा हो तो बुक परचेज कर लो, और अगर मान लो कि आप अलग से कि सर मतलब ऑनलाइन ही ऑनलाइन क्या पढ़े, तो आप लूसेंट आर एस अग्रवाल अगर आप जाना चाहते हो एयरफोर्स और नेवी के लिए तो, है ना, और एनडीए के लिए आप आर एस अग्रवाल को लगाइए, और फिर जो मेरा जो कंटेंट है आप उसको करिएगा, बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा। अब आप आपका अलग-अलग विश्वास है सर क्या होगा। चलो सर देखो, ए आई जे बराबर जीरो, जहां पे आई और जे बराबर नहीं होते हैं, आई और जे जहां पे बराबर नहीं होते हैं वहां पे ए आई जे क्या है, जीरो है। कि सर आई और जे तो बराबर होते हैं इस लाइन पर, इसके अलावा सारे क्या है, जीरो है, इसके अलावा सारे जीरो हैं, तो इसका मतलब आपके पास वो जो मैट्रिक्स होगा क्या होगा, डायगोनल मैट्रिक्स बनेगा। आ गई क्या बात समझ में, डायगोनल मैट्रिक्स बनेगा, सी ऑप्शन, ठीक है क्या, सी ऑप्शन आएगा, हाँ बिल्कुल सही। समझो बात को कि सर ए आई जे जीरो है, ए आई जे मतलब एलिमेंट कौन सा जीरो है जिसमें आई और जे बराबर नहीं होते हैं, और आई और जे डायगोनल वालों पे तो बराबर होते हैं बाकी पे बराबर नहीं होते हैं, तो बाकी के जीरो, तो इसका मतलब डायगोनल के नॉन जीरो, और नॉन जीरो तो क्या बन जाएगा, डायगोनल।
चलो जी, एक पंक्ति मैट्रिक्स में होता है। चलो थ्योरेटिकल सवाल जो बन सकता है, मैंने एक एक क्वेश्चन उठाया है बेटा, बहुत मेहनत करते हैं। फिजिक्स की क्लास कब होती है? फिजिक्स की क्लास बेटा टेन फिफ्टी पर होती है, टेन फिफ्टी पर। आप ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, है ना, और यहाँ पर पूरी क्लासों का अपडेट होता है। नाइन थर्टी पर होता है आपका मैथ्स, टेन फिफ्टी पर होता है फिजिक्स, उसके बाद में मेरी जो क्लास बारह पंद्रह पे फिर मैथ्स आता है, उसके बाद में टू थर्टी पी एम पर इंग्लिश आता है और एक फोर पी एम पर इंग्लिश। अब यार इतना तो मुझे नहीं लगता कि कोई चैनल पे डेडिकेशन होता होगा, आप लोगों के लिए काम होता होगा, इतना तो नहीं होता है। सर एक पंक्ति के अंदर क्या होता है? एक अवयव, केवल एक पंक्ति जिसमें एक या अधिक स्तंभ हो, सही बोला। केवल एक स्तंभ गलत बोला, केवल एक पंक्ति तथा एक स्तंभ गलत। आगे चलो सर, आगे वाला सवाल, आगे वाला सवाल, आगे वाला सवाल लो जी। ए आई जे कोटि एम इंटू एन का एक वर्ग आव्यूह होगा यदि, ये क्वेश्चन बेटा आ चुका है एग्जाम में, और इसी बार किसी बच्चे ने एयरफोर्स का एग्जाम दिया हो तो उस एयरफोर्स के एग्जाम में ये क्वेश्चन बार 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 रिपीट होता है, बार बार रिपीट होता है। इंडियन एयरफोर्स ए I F के पेपर के अंदर ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत बार आया हुआ है। अब इसको जिस बच्चे ने गलत कर दिया फिर वो कंपटीशन के लायक भी नहीं है। चलो जी, तो बेटा क्या होता है, पंक्तियों और स्तंभों की संख्या बराबर होती है, एम बराबर एन होता है जब आपके पास वर्गाकार मैट्रिक्स होता है। चलो जी बताओ, निम्न में से विकर्ण मैट्रिक्स कौन सा होगा? निम्न में से विकर्ण मैट्रिक्स, डायगोनल मैट्रिक्स कौन सा होगा? डायगोनल कौन सा होगा, जवाब दीजिए। डायगोनल अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया है आपको डायगोनल के बारे में, और सुबह की क्लास में बहुत बढ़िया से एक्सप्लेन किया था। चलो जी जवाब दीजिए, जवाब दीजिए सर, जवाब दीजिए। डायगोनल मैट्रिक्स आपके पास कौन सा होगा, इनमें से डायगोनल कौन सा होगा? चलो जी फोड़ दिया एक एक बच्चे ने कि सर ये तो आपके पास स्क्वायर ही नहीं है, इसकी तो औकात ही नहीं है स्क्वायर वाला की तो है, और सर ये जीरो है तो जीरो तो हो ही नहीं सकता, इसका मतलब एक ही बच्चा ये होगा, सही है ना? ऑप्शन काटने वाला लॉजिक भी आना चाहिए आपको। चलो सर आगे एक्स वाई जेड डब्ल्यू की वैल्यू बताओ फटाफट। एक्स वाई जेड और डब्ल्यू, अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। एक्स वाई जेड और डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी? करिए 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 क्वेश्चन को, क्या करोगे इस क्वेश्चन के अंदर, फटाफट से जवाब देना। देखिए क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, आपको एक्स वाई जेड और डब्ल्यू की वैल्यू बतानी है। एक्स वाई जेड और डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी, ठीक है बेटा। मैं बोल रहा हूं ना कि ऐसा कंटेंट तो आपको कोई बुक में मिलेगा नहीं। जब मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, मैं खुद कंटेंट बनाने के लिए दो-दो घंटे मेहनत कर रहा हूं, तो फिर आप क्यों बुकों के चक्कर में पड़े हो, ठीक है ना। और अगर आपकी इच्छा ही है कि यार वास्तव में बुक परचेज करके ही बढ़िया मेहनत होगी तो आप आर एस अग्रवाल कर सकते हो।
ठीक है ना। बाकी उसका ऐसा कंटेंट तो आपको कोई बुक में मिलेगा भी नहीं। चलो जी, यहाँ पर देखिएगा, इसको इसके डायरेक्ट बराबर, इसको इसके बराबर, तो सर थ्री एक्स माइनस वाई बराबर आपके पास दो है और x बराबर जब तीन है तो नौ, तो y बराबर आपके पास सात आएगा। इसका मतलब ये ऑप्शन सही बोल रहा है, ए ऑप्शन सही बोल रहा है, है ना। आगे चलो श्रीमान, trace of A, trace of A. एक चीज मैंने यार थोड़ा सा मिसकॉन्सेप्ट था, तो मैंने कॉन्सेप्ट की क्लास में ऐसा बोला था कि डायगोनल में डायगोनल के एलिमेंट्स का योग वो ट्रेस होता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, कोई भी जो मैट्रिक्स होती है, कोई भी फॉर एनी मैट्रिक्स, कोई भी मैट्रिक्स में डायगोनल के जो एलिमेंट्स होते हैं उनका योग होता है, ट्रेस होता है, ठीक है ना। टी आर का मतलब होता है ट्रेस, और इसको हिंदी में भी ट्रेस ही बोलते हैं, इसको हिंदी के अंदर भी ट्रेस ही बोला जाता है। और वो क्या होता है, वो होता है sum of diagonal, sum of diagonal elements, मतलब विकर्ण के अवयवों का योग। वो कोई भी मैट्रिक्स में हो सकता है, कोई भी मैट्रिक्स में विकर्ण के अवयवों का योग, डायरेक्ट आप विकर्ण के अवयवों का योग, मुख्य विकर्ण के अवयवों का योग, नौ सात सोलह, सोलह और एक सत्रह, तो आपके पास इसका राइट जो आंसर आएगा वो आएगा ए ऑप्शन। चलो सर आगे क्वेश्चन ये रहा, आगे वाला सवाल ये रहा आपके सामने, आपको ए प्लस बी के बारे में बताना है। ए प्लस बी क्या होगा, ए प्लस बी बोलिए, ए प्लस बी आपके पास क्या होगा। कुछ आपको ट्रिग्नोमेट्री भी आनी चाहिए, है ना, ट्रिग्नोमेट्री भी आनी चाहिए, तब जाके आपका काम बनेगा। चलो जी बोलो बोलो बोलो, इसका जवाब बोलो। क्या बात है यार, बच्चे देखते ही आंसर दे देते हैं कि सर इन दोनों को जब प्लस करेंगे तो sine square alpha plus cos square alpha तो एक, और sec square minus tan square एक, cosec square minus cot square एक, वन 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 वन। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटीज को यूज करवाया। चलो सर ये रहा क्वेश्चन, इसके बाद में शायद क्वेश्चन, अच्छा एक दो क्वेश्चन और हैं। चलो जी इसका जवाब चलो होमवर्क के लिए दे देता हूँ। ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपका होमवर्क का है, और जो भी बच्चे नए हैं उनको बता दूं कि होमवर्क के जो क्वेश्चंस होते हैं उनका क्लास सेव होने के बाद में आंसर देना होता है। ये पहला सवाल होमवर्क का है। ये आपके पास दूसरा जो क्वेश्चन है वो है होमवर्क का, ठीक है, होमवर्क के सवाल है सर ये ना, होमवर्क का दूसरा सवाल। स्क्रीनशॉट ले लेना या वीडियो को बेक करके फिर से देख लेना, और कमेंट में मुझे आंसर दिखना चाहिए और आपका प्यार दिखना चाहिए, ठीक है क्या। हाँ जी, यहाँ नहीं देना है, यहाँ नहीं देना है, यहाँ नहीं देना है आंसर। आंसर आपको क्लास सेव होने के बाद में कमेंट बॉक्स में, मैं देखना चाहता हूँ कि कितने अवेयर हो आप टारगेट के लिए, ठीक है। चलो जी ये वाली क्लास केवल इतनी ही, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में टू थर्टी पी एम पर संजय सर की क्लास है, तो बिल्कुल पूरे जोश के साथ में नाउन का एक बार एक्सप्लेनेशन तो देखो आप लोग यार, एक्सप्लेनेशन कहीं नहीं मिलेगा, पूरे यूट्यूब पे छान लेना, ठीक है। तो पूरे जोश के साथ में सारे के सारे बच्चे क्लास में आएंगे। टू थर्टी पी एम संजय सर की क्लास है नाउन की पार्ट नंबर थर्ड, ठीक है। समझो एक बार कॉन्सेप्ट को, समझो क्या चीज़ होती है। चलो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में। आपका प्यार एंड सपोर्ट मुझे कमेंट बॉक्स में दिखना चाहिए। अगली क्लास में आपके मिलता हूं। जय हिंद।